Welcome you all to your channel. Sangram batch हमने शुरुआत की थी तो आज के टॉपिक होंगे हमारे properties and allotropes of carbon. तो सबसे पहले तो हम देखते हैं प्रॉपर्टीज़ के बारे में। सबसे पहली जो प्रॉपर्टी होती है कि जो कोवलेंट कंपाउंड्स होते हैं वो लिक्विड और गैस फॉर्म में ज़्यादातर एग्जिस्ट करते हैं, सॉलिड फॉर्म में बहुत ज़्यादा कम मिलते हैं। और अगर आपको ये बोर्ड में क्वेश्चन आता है लिक्विड और गैस फॉर्म में क्यों होते हैं, क्योंकि इनके जो एलिमेंट्स के बीच में क्या आती है, वीक फोर्सेज और attraction. This is the first property. Second property is that इनका जो मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट के बारे में पूछा जाता है, इनका मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट लो होता है। तो उसका कारण साफ है पहले पॉइंट से ही कि वीक फोर्स अट्रैक्शन होती है तो इतनी ज़्यादा हमें एनर्जी नहीं देनी पड़ती इनके एलिमेंट्स के बीच में जो फोर्स अट्रैक्शन को ब्रेक करने के लिए। सो इनका मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, लो होता है। पर आपको एक्सेप्शन याद रखनी है डायमंड एंड ग्रेफाइट। इसकी सेकंड प्रॉपर्टी। थर्ड प्रॉपर्टी की अगर बात करें, देखो पानी में सॉल्युबल कुछ ही चीज़ें होती हैं, जैसे जो आयन्स बनाते हैं, आयनिक बॉन्ड बनाते हैं, वो पानी में सॉल्युबल होते हैं। पर कोवलेंट बॉन्ड वाले कंपाउंड आपके जो होते हैं अक्सर वाटर में सॉल्युबल नहीं होते, अक्सर बोल रहा हूँ मोस्टली, ठीक है। तो वाटर इनसॉल्युबल होते हैं और ये कई ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में सॉल्युबल होते हैं। ऑर्गेनिक सॉल्वेंट जैसे अल्कोहल हो गया, ईथर्स होते हैं एक, ठीक है, ये क्या होते हैं आपके और उनमें सॉल्युबल होंगे पर वाटर में इनसॉल्युबल होंगे। नेक्स्ट आपकी प्रॉपर्टी है कि ये इलेक्ट्रिसिटी एंड हीट के पुअर कंडक्टर, क्योंकि आयंस तो होते नहीं इनमें। जहाँ देखो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करने के लिए आयंस होने चाहिए, जहाँ इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए फ्री, पर इनमें ना तो आयंस होते हैं ना इलेक्ट्रॉन्स फ्री वाले नहीं प्रेजेंट होते, इसलिए ये क्या होते हैं one of the poor conductor of heat and electricity. पर इसकी आप एक्सेप्शन ग्रेफाइट याद रखोगे। This is all about the properties of covalent compound. अब हम देखेंगे अकरेंस ऑफ carbon. अगर carbon की अकरेंस की बात करें, ये दो फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, एक free state and combined state. Free state mean natural form में, जैसे नेचर में जैसे मिलता है वैसे ही। कंबाइंड स्टेट में ये कंपाउंड्स की फॉर्म में होगा। फ्री स्टेट की अगर बात करें, जैसे कि डायमंड हो गया, ग्रेफाइट हो गया, बकमिस्टर फुलरीन हो गया, ये कुछ फ्री स्टेट्स की इसके एग्जांपल हैं। और अगर कंबाइंड स्टेट की अगर हम बात करें, जैसे कि कंपाउंड में जैसे carbon डाइऑक्साइड हो गया, कार्बोनेट्स हो गया, कार्बोनेट मीन जैसे कैल्शियम कार्बोनेट होता है, C A C O three limestone, ठीक है, और जैसे फॉसिल फ्यूल कोल हो गया, पेट्रोलियम है, ये सभी क्या है इसकी कंपाउंड्स होते हैं carbon के अलग अलग एलिमेंट्स के साथ कंबाइंड स्टेट में मिलता है। उसके बाद आपको ये याद रखना है, अब देखो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका स्टार्ट हो रहा है, allotropes ऑफ carbon. तो सबसे पहले तो allotropes क्या होते हैं, सेम ही एलिमेंट्स की डिफरेंट फॉर्म, जैसे कि carbon की डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं, डायमंड हो गया, ग्रेफाइट हो गया, फुलरीन्स हो गया, कोल हो गया, ठीक है, ये सभी क्या carbon की अलग अलग फॉर्म है। जैसे आपकी ये स्क्रीन के सामने कुछ फॉर्म्स आ रही हैं, तो इसको बोला था allotropes. ऐसे अलग अलग एलिमेंट्स की डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स होती हैं। तो अब हम देखेंगे carbon की जो दो मेजर फॉर्म है, डायमंड एंड ग्रेफाइट, और उनके डिफरेंस के बारे में। तो सबसे पहले हम देखो कि जो डायमंड होता है वो कलरलेस एंड ट्रांसपेरेंट, ये हमें सभी को पता है। और ग्रेफाइट जो कि आपकी पेंसिल के लेड में मिलता है, उसका कलर क्या होता है, greyish in colour. Second point of difference that जो एक carbon है डायमंड के केस में फर्दर फोर carbon के साथ कनेक्टेड, राइट साइड के ऊपर आप ऊपर वाला डायग्राम देख सकते हो, उसमें एक carbon फर्दर फोर carbon से कनेक्टेड है। और ग्रेफाइट के केस में एक carbon फर्दर तीन carbon एटम्स के साथ कनेक्टेड होता है। Next point of difference is that कि आपका जो डायमंड का स्ट्रक्चर वो थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर, ऊपर वाला स्ट्रक्चर जो राइट साइड में है, और अगर आप देखोगे जो ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर वो शीट्स की फॉर्म में है, लेयर्स की फॉर्म में है, तो ग्रेफाइट की शीट्स की फॉर्म में स्ट्रक्चर होता है। फिर diamond are not good conductor of electricity, क्योंकि इनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते, पर वेयर एज जो ग्रेफाइट होता है वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है, क्योंकि उनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन। यहाँ पे क्वेश्चन बनने की प्रोबेबिलिटी है, ये पॉइंट को आपको अच्छे से याद कर लेना। Next point is that diamond हमें पता ही है one of the hardest substance है, तो हार्ड होता है और काफ़ी हैवी होगा, और जो आपका ग्रेफाइट है वो सॉफ्ट एंड लाइट होता है। This is all about diamond and graphite. अब इनके यूजेस हमें पता ही है, ज्वेलरी वगैरह में हम यूज़ कर सकते हैं, ग्लासेस वगैरह को कट करना वहाँ पे यूज़ होगा, इलेक्ट्रोड्स, लुब्रिकेंट्स की फॉर्म में यूज़ होता है, फिर लेड पेंसिल्स की लेड जो इसकी बनी होती है उसमें यूज़ होता है। फर्दर जो होगा फुलरीन्स की अगर बात करें, this is the next form allotropic form of carbon, ये रिसेंटली डिस्कवर्ड फॉर्म है। इसमें तकरीबन सिक्सटी carbon के अराउंड फुलरीन्स में आते हैं, और ये इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो फुटबॉल लाइक होता है। अब इसका नाम फुलरीन क्योंकि यूएस आर्किटेक्ट था एक बकमिनिस्टर फुलरीन, उन्होंने एक कह लो कि ज्योमेट्री बनाई थी उसके जैसा ही इसका स्ट्रक्चर, इसलिए इसका नाम फुलरीन डाल दिया। This is all about the allotropic form of carbon. I hope आपने ये लेक्चर को एंजॉय किया होगा with pictorial representation. Thank you and please like share and अपने साथी लोगों के साथ इसको ज़रूर शेयर करें ताकि मैं और आपके लिए लेक्चर्स लेके आ सकूं। Thank you.